GST Practitioner Course हमने कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद जो टाइम टू टाइम जीएसटी में चेंज आते हैं, अमेंडमेंट, कोई काउंसिल की मीटिंग हो गई, जो भी अमेंडमेंट्स हैं वो हम लोग टाइम टू टाइम डिस्कस करते रहते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना जो जीएसटी के या फिर इनकम टैक्स के जो इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं वो भी हमें जानना है, बहुत इंपॉर्टेंट, तो उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाया जाए। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को पूरा देखिए। उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि ऐसे वीडियो से आपकी नॉलेज में, इंफॉर्मेशन में कुछ वैल्यू एडिशन हो रहा है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कंफर्म करिए। फिर मैं ट्राई करूंगा कि हर मंथ एंड में एक वीडियो सिर्फ केस लॉस के ऊपर मैं बनाऊं, जिससे हम, हम लोगों की नॉलेज में कुछ वैल्यू एडिशन हो सके। ठीक है, तो हम लोग इसमें कैसे देखेंगे, जो अलग-अलग हाई कोर्ट्स होती हैं या सुप्रीम कोर्ट हैं, वो जो ऑर्डर देते हैं जीएसटी के अलग-अलग मैटर में, हम लोग उसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। मैं मैटर ऑफ फैक्ट आपको बताऊंगा और उसके बाद क्या ऑर्डर आया है हम वो देखते हुए चलेंगे, ताकि हमें और ज़्यादा क्लैरिटी हो जीएसटी लॉ के ऊपर। ठीक है, तो आप बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे चलते हैं आगे। और जो पहला केस लॉ है वो है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का। देखिए हुआ क्या था, हमें पता है ई वे बिल की एक वैलिडिटी होती है, डिपेंड करता है कितने किलोमीटर तक उसको जाना है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन। तो यहां पर क्या हुआ कि ई वे बिल एक्सपायर हो चुका था और कुछ ही घंटे हुए थे, तीन चार घंटे, तो गाड़ी को रोका गया और पेनाल्टी लग गई। ठीक है, मैटर गया हाई कोर्ट तक। तो हाई कोर्ट ने क्या ऑर्डर दिया, हाई कोर्ट ने बोला कि सिर्फ कुछ घंटों की डिले हुई है, उससे आप ये नहीं कह सकते हैं कि एसईसी ने कोई टैक्स की चोरी करी है या एसईसी का इंटेंशन था फ्रॉड करने का। भाई ई वे बिल जनरेट हुआ है, ई वे बिल जनरेट होने के बाद कुछ घंटे हुए हैं एक्सपायर हुए, तो इसको आप ये नहीं बोलेंगे कि हाँ एसईसी ने कोई बहुत बड़ी गलती कर दी है। तो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने ये बोला कि जो पेनाल्टी लगाई गई है या जो ई वे बिल ना होने की वजह से जो गुड्स को कॉन्फिस्केट किया गया है वो गलत है, और अगर कुछ ही घंटे हुए हैं ई वे बिल को एक्सपायर हुए तो आप इसको ये नहीं मानेंगे कि ई वे बिल जनरेट ही नहीं हुआ है। तो ये है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का जजमेंट। अगले ऑर्डर की तरफ चलते हैं। अगला जो जजमेंट है वो है इलाहाबाद हाई कोर्ट का। यहां पर देखिए क्या हुआ, यहां पर डिपार्टमेंट, जीएसटी डिपार्टमेंट के ऊपर पेनाल्टी लगाई गई है पचास हजार रुपए की। क्यों? क्योंकि हुआ यह था कि ऑफिसर ने किसी का जीएसटी कैंसिल कर दिया, तो उसने इस बात को अपोज किया कि आपने मेरा जीएसटी क्यों कैंसिल किया, क्योंकि रूल ये कहता है कि छह महीने तक अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया तो आप कैंसिल कर सकते हो। ठीक है, उसके अलावा भी अगर कोई सफिशिएंट रीजन है तो आपका जीएसटी कैंसिल हो सकता है, लेकिन अगर कोई सफिशिएंट रीजन नहीं है फिर अगर आप जीएसटी कैंसिल कर रहे हैं तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह बोला है कि इससे क्या होता है, जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है वो कहीं ना कहीं अफेक्ट होता है। तो हाई कोर्ट ने बाकायदा डिपार्टमेंट के ऊपर पचास हजार रुपए की पेनाल्टी लगाई और कहा कि आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये एसएससी के फेवर में बहुत अच्छा जजमेंट है। अगले जजमेंट की तरफ चलते हैं, वो है केरला हाई कोर्ट का। हुआ क्या, 2001 जुलाई 2017 को सारे टैक्स, वैट, सर्विस टैक्स, ये सब सब सारी चीजें अबॉलिश हो गई और आ गया अपना जीएसटी। अब जब जीएसटी आ गया तो ऐसा नहीं कि जीएसटी हवा हवा में आ गया, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया गया। एक बार कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड हो गया तो वहां से वैट, सर्विस टैक्स, ये सारी चीजें चली गई और वहां पर पावर आ गई जीएसटी की। अब 2017 के बाद आप उन पुराने लॉ में कोई चेंज नहीं कर सकते, और यही हुआ। हुआ ये कि वैट तो भाई खत्म हो चुका है, बट क्या हुआ था, स्टेट गवर्नमेंट फिर भी उसमें कुछ अमेंड करना चाह रही थी, जो कि हुआ था 2018 में। तो यहां पर केरला हाईकोर्ट ने बोला कि amendment to VAT post GST has no legislative competence. भाई जब संविधान में ही वो पावर हटा ली गई है, फिर आप कैसे वैट के एक्ट में अमेंडमेंट कर सकते हैं? अब तो वो एक्ट है ही नहीं। तो दो हज़ार एक जुलाई 2017 तक जो रूल्स, जो रेगुलेशन थे, आपको उसी हिसाब से काम करना है। आप एक्ट में अमेंडमेंट नहीं कर सकते हैं, ये गैर संवैधानिक है, ये बोला केरला हाई कोर्ट ने। चलते हैं अगले जजमेंट की तरफ। यहां पर देखिए क्या हुआ। यहां पर यह हुआ कि बार बार जीएसटी का सर्वर बैठ जा रहा है, कभी पेमेंट नहीं हो रहा है, पैसा कट गया, कैश लेजर में पैसा ही नहीं आया। इस वजह से इतनी ज्यादा पिटीशन डाली गई हाई कोर्ट में, ठीक है। तो हाई कोर्ट ने जो वहां का टैक्स बार एसोसिएशन था, उन्होंने भी इस चीज को उठाया। तो अभी जो दिल्ली हाई कोर्ट ने, जो दिल्ली हाई कोर्ट है उसने गवर्नमेंट, इन्फोसिस और टेक महिंद्रा, जो जीएसटी का सर्वर है वो इन्फोसिस और टेक महिंद्रा ही उसको पूरा हैंडल करते हैं उसके सर्वर को। तो गवर्नमेंट को भी से भी पूछा है, इन्फोसिस से भी पूछा है और टेक महिंद्रा से भी पूछा है कि भाई जीएसटी की साइट में इतने ग्लिचेस या ये बार बार क्यों बैठ जा रही है, इसका जो सर्वर है वो बार बार क्यों बैठ जाता है। तो अब देखते हैं सरकार क्या जवाब देती है। ठीक है सर, आगे चलते हैं। कलकत्ता हाई कोर्ट का एक ऑर्डर आया है, इसमें यह आया है कि अपील फाइल करी एसएससी ने। जब एसएससी ने अपील फाइल करी तो उस अपील को क्या किया गया, डिसमिस कर दिया गया, एक्सेप्ट ही नहीं किया गया। और जो ऑर्डर पास किया गया, जो रीजन दिया गया वो बहुत छोटा था, वो सफिशिएंट नहीं था। तो कलकत्ता हाई कोर्ट ने क्या बोला कि वन लाइन का ऑर्डर पास करके आप अपील को डिसमिस नहीं कर सकते। आपके पास वैलिड रीजन होना चाहिए और सफिशिएंट ऑर्डर पास करिए। ये नहीं कि बस एक लाइन में लिख दिया कि हाँ हम अपील को एडमिट नहीं कर रहे हैं, तो एक लाइन का ऑर्डर पास करके आप अपील को डिसमिस नहीं कर सकते हैं, ये इनवैलिड है। तो ये है कलकत्ता हाई कोर्ट का ऑर्डर। अगला जो है वो फिर से केरला हाई कोर्ट का है। इसमें क्या हुआ है कि assessee has a right to appeal even after voluntary payment of penalty. हुआ क्या, एसएससी के पास नोटिस आया कि आपको पेनाल्टी पे करनी है, एसएससी ने उठा के पेनाल्टी का पेमेंट कर दिया। उसके बाद उसने अपील फाइल करी कि सर ये जो पेनाल्टी लगी थी ये गलत थी। तो डिपार्टमेंट ने बोला कि अगर गलत थी तो पहले बोलना चाहिए था ना, अब आपने पेमेंट भी कर दिया है, अब आप कह रहे हो गलत थी, अगर गलत थी तो पेमेंट क्यों कर दिया? तो केरला हाई कोर्ट ने बोला नहीं ऐसा नहीं है, हो सकता है कि उसने एक नोटिस आया उसके रिप्लाई में एक शरीफ बच्चे की तरह, एक अच्छे एसएससी की तरह, एक ईमानदार टैक्स पेयर की तरह उसने पेनाल्टी पे कर दिया, पर इसका यह मतलब नहीं है कि वो अपील में नहीं जा सकता है। भले ही उसने पेनाल्टी को पे कर दिया, अभी भी उसके पास राइट है कि वो अपील में जा सकता है। तो ये केरला हाई कोर्ट का बहुत ही अच्छा डिसीजन है। चलते हैं आगे। दिल्ली दिल्ली हाई कोर्ट ने भी एक बहुत अच्छा ऑर्डर पास करा है। क्या हुआ था, अब ये बात आप लोग भी ध्यान रखिएगा, कई बार क्या होता है कैंसिलेशन का ऑर्डर आ जाता है जीएसटी के, तो आप देखिएगा दो प्रोविजन होते हैं। अगर कोई फिजिकल नोटिस आ रहा है तो उसमें फिजिकल साइन होगा, और अगर कोई ऑनलाइन, ज़्यादातर तो ऑनलाइन ही ऑर्डर आता है, तो उसमें डिजिटल सिग्नेचर होना चाहिए। तो अगर ये अनसाइन ऑर्डर आया है तो वो इनवैलिड है, किसके बेस पर? दिल्ली हाई कोर्ट के जजमेंट के बेस पर। तो अनसाइन जो ऑर्डर होता है जीएसटी कैंसिलेशन का वो वैलिड नहीं होता है, ऐसा दिल्ली हाई कोर्ट ने जजमेंट दे दिया है। ठीक है सर, आगे चलते हैं। झारखंड हाई कोर्ट ने क्या बोला? झारखंड हाई कोर्ट ने ये बोला, इसमें हुआ क्या था कि इंस्पेक्शन हुआ एसएससी का, और इंस्पेक्शन रिपोर्ट में ये लिखा हुआ था कि एसएससी ने एक लाख रुपए की चोरी करी है जीएसटी की, और उसमें ये लिखा हुआ था कि भाई एक या दो महीने के अंदर एसएससी पे करे ये जो पेनाल्टी निकल के आई है। मामला गया हाई कोर्ट तक। हाई कोर्ट ने बोला भाई inspection report can not be treated treated as proper show cause notice. ऐसा नहीं है कि बस इंस्पेक्शन रिपोर्ट में कोई चीज निकल के आ गई है तो उसको आप नोटिस मान लेंगे प्रॉपर, नहीं। आपने इंस्पेक्शन किया, उसमें आपको कोई डिस्क्रिपेंसी मिली, तो अब आप प्रॉपर शो कॉज नोटिस भेजेंगे, उसके बाद ही आप कोई डॉक्यूमेंट या कोई पेनाल्टी का पैसा डिमांड कर सकते हैं। तो इंस्पेक्शन रिपोर्ट कोई प्रॉपर शो कॉज नोटिस नहीं होता है। तो झारखंड हाईकोर्ट ने बोल दिया कि भाई प्रॉपर नोटिस भेजिए, तभी आप या तो पेनाल्टी या कोई डॉक्यूमेंट आप मांग सकते हैं एसएससी से। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला जजमेंट जो है वो है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की हाई कोर्ट ने क्या बोला यहाँ पे देखिए सेम चीज़ आ रही है कि जीएसटी अपील फाइल करने का जो टाइम लिमिट होती है वो हमें पता है तीन महीने होती है और उसके बाद एक महीना एडिशनल में मिलता है। तो हुआ क्या, एक दिन का डिले हो गया। तो जब अपील फाइल हो रही थी तो ऑफिसर ने क्या बोला कि भैया आप डिले आए हो, अब हम आपकी अपील एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ठीक है, मैटर चला गया हाई कोर्ट। तो हिमाचल प्रदेश ने बोला कि अगर एक दिन के डिले को आप लोग डिले मान रहे हो तो ये तो बहुत ही ज़्यादा टेक्निकल चीज़ हो गई, तो अब इतने भी हार्श मत बनो, अगर एक दो दिन का डिले हो भी जाता है अपील में तो भी उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। तो ये भी हिमाचल प्रदेश का बहुत ही अच्छा जजमेंट है। आगे चलते हैं, अगला जो जजमेंट है वो है गुजरात हाई कोर्ट का। उसमें देखिए क्या है, सेम चीज जो अभी हमने पहले पढ़ा हुआ था कि अगर आपका ई वे बिल एक्सपायर हो जाता है और आप सपोज गुड्स लेके जा रहे हैं और ई वे बिल एक्सपायर हो गया, तो यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते हैं कि ये जो इंटेंशन है एसएससी की वो जीएसटी को, जीएसटी की चोरी करने की है, है ना। तो ये बोला है गुजरात हाई कोर्ट ने भी कि अगर एक्सपायर हो जाता है, ई वे बिल ना हो तो बात अलग है, है लेकिन एक्सपायर हो गया है, अब आप ये नहीं कहेंगे कि एसएससी की जो इंटेंशन है वो जीएसटी चोरी की थी, क्योंकि अगर जीएसटी चोरी की होती तो वो ई वे बिल जनरेट ही ना करता। तो हो सकता है किसी रीजन की वजह से एक्सपायर हो गया हो, तो यहाँ पर आप पेनाल्टी वगैरह मत लगाइए। यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते हैं कि जीएसटी की चोरी हो रही है। तो गुजरात हाई कोर्ट का ये भी एक अच्छा जजमेंट है। अगला जो जजमेंट है वो है झारखंड हाई कोर्ट का। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ, 20 तारीख ड्यू डेट होती है जीएसटीआर थ्री बी की, वहाँ पर एसएससी को पे करना था कुछ जीएसटी का अमाउंट। अब क्या हुआ कि थ्री बी में नील फाइल हो गया और एसएससी ने फिर नेक्स्ट या उसके नेक्स्ट डे क्या हुआ, पैसा जो है कैश लेजर में ऐड कर दिया। वहाँ से नोटिस आ गया कि भाई आपने जीएसटी क्यों नहीं पे किया। एसएससी ने बोला हाँ थ्री बी में पे नहीं किया है, लेकिन अगले दिन मैंने पे कर दिया है और पैसा कैश लेजर में पड़ा हुआ है। यहाँ पर झारखंड हाईकोर्ट ने बोला, एसएससी को बोला आप गलत बोल रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर है वो सिर्फ क्या है, एक वॉलेट की तरह है, इसको हम ये नहीं बोलेंगे कि आपने जीएसटी का पेमेंट कर दिया है। तो deposit in electronic cash ledger prior to filing of GSTR three B would not avoid interest. अब आपको जितना भी डिले हुआ है इंटरेस्ट तो पे करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपने कैश लेजर में पैसा डिपॉजिट कर दिया तो ये माना जाएगा कि जीएसटी का पेमेंट हो गया, तो इंटरेस्ट तो पे करना पड़ेगा। ये है झारखंड हाईकोर्ट का ऑर्डर। अगला जो ऑर्डर है वो है आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट का, और ये क्या कह रहे हैं, देखिए अभी हमें पता है कि जो अल्कोहलिक लिकर है जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए होती है उसके ऊपर जीएसटी नहीं है, आज भी वैट लग रहा है, सेल टैक्स लग रहा है। अभी होता क्या है, जो जॉब वर्कर होते हैं, जॉब वर्कर कौन होता है, जो बड़ी-बड़ी कंपनीज होती हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, अपने प्रोडक्शन को सबलेट कर देते हैं किसी और को कि भाई आप बनाओ। सुपरविजन उनका होता है लेकिन मैन पावर किसी और का होता है, तो उसको बोलते हैं जॉब वर्क। इसको भी हमने डिस्कस किया हुआ है अपने जीएसटी के कोर्स में। तो अगर आप अपना काम जॉब वर्क को देते हैं तो जॉब वर्कर अपनी फीस चार्ज करेंगे, उस फीस के ऊपर नॉर्मल जीएसटी लगता है 18%। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, उन्होंने कहा कि भाई हम तो बना रहे हैं अल्कोहलिक लिकर, और अल्कोहलिक लिकर शराब वगैरह पर तो जीएसटी है नहीं, तो जॉब वर्कर की जो फीस है उस पर भी हम जीएसटी पे नहीं करेंगे। आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया नहीं, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अल्कोहलिक लिकर बाहर है लेकिन आप खुद मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहे हो, आप किसी और के बिहाफ पे कर रहे हो, you are a job worker, तो आपके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल होगा ही होगा। तो ये है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का जजमेंट। अगला जो है वो है गुजरात हाई कोर्ट का। गुजरात हाई कोर्ट ने बोल दिया है किसी भी रीजन की वजह से अगर आपका आईटीसी ब्लॉक होता है, इलेक्ट्रॉनिक कैश क्रेडिट लेजर अगर आप ब्लॉक करते हो तो वो बस एक साल तक ब्लॉक कर सकते हो। एक साल से ज्यादा डिपार्टमेंट आपका जो क्रेडिट लेजर है उसको ब्लॉक नहीं कर सकता। ये होता है ना कि अगर डिपार्टमेंट को लगता है कि आप कुछ आईटीसी की हेराफेरी कर रहे हो तो वो क्या करता है, आपका क्रेडिट लेजर ही ब्लॉक कर देता है। अब आप आईटीसी क्लेम ही नहीं कर पाते हो। तो ऐसा वो कब तक कर सकता है, सिर्फ एक साल। तो एक साल के बाद वो ऑटोमेटिक अनब्लॉक हो जाएगा, ऐसा बोला है गुजरात हाई कोर्ट ने। अगला भी जो है वो भी गुजरात हाई कोर्ट का ही है। यहां पर ये बोला गया है कि ठीक है, ये समझ में आता है कि एलएलपी जो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म होती हैं उन्होंने कुछ जीएसटी की चोरी करी है, तो आप एलएलपी की प्रॉपर्टी को तो अटैच कर सकते हो, लेकिन जो एलएलपी के पार्टनर हैं उनके पर्सनल प्रॉपर्टीज को आप अटैच नहीं कर सकते, क्योंकि एलएलपी का मतलब क्या है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। तो यहां पर लायबिलिटी लिमिटेड होती है, तो यहां पर आप फर्म की जो प्रॉपर्टीज हैं उनको तो अटैच कर सकते हो, लेकिन personal properties of partner can not be attach. तो ये है गुजरात हाई कोर्ट का ऑर्डर। और जो अगला है वो भी गुजरात हाई कोर्ट का ही है। वो क्या है, इतने ज़्यादा गुजरात हाई कोर्ट के पास लिटिगेशन आ रहे थे, पीआईएल आ रहे थे कि सर कोई कह रहा था कि मैंने पेमेंट कर दिया है लेकिन पैसा नहीं आता है, कोई कह रहा है कि रजिस्ट्रेशन बहुत टाइम से नहीं आया। आजकल भी एक एरर आ रही है, अगर आप लोग कर रहे होगे जीएसटी रजिस्ट्रेशन तो जो आधार ऑथेंटिकेशन होता है वो नहीं हो रहा है, पिछले एक महीने से प्रॉब्लम आ रही है। कई बार करने के बाद हो जाता है और कभी-कभी तो होता ही नहीं है। तो ये सब क्या है, ये सब एक तरीके से हमारी कोई फॉल्ट नहीं है, ये तो साइट की फॉल्ट है। तो इतने ज़्यादा लिटिगेशन आए कि गुजरात हाई कोर्ट ने गवर्नमेंट को बोला है कि भैया जीएसटीएन के टेक केयर करो, जितना जल्दी से जल्दी हो प्रॉब्लम को रिजॉल्व करो।
वरना हमारे पास क्या होगा, लिटिगेशन आते रहेंगे, लोग कंप्लेन करते रहेंगे, तो बाकी मैटर हम कब देखेंगे। तो गुजरात हाई कोर्ट ने यहाँ पर सरकार को डांटा है और कहा है कि जीएसटी सर्वर को जल्दी से जल्दी ठीक कराया जाए। अगला देखिए क्या है, बहुत अच्छा ये ऑर्डर है, कलकत्ता हाई कोर्ट का है। उनका ये कहना है कि आपने किसी से परचेस करा, ठीक है, अब आपके पास आईटीसी मिलेगा। अब हुआ क्या, इस पीरियड में जिससे भी आपने परचेस किया है उसका जीएसटी कैंसिल हो गया। तो डिपार्टमेंट ने क्या बोला कि भाई क्योंकि सप्लायर का जीएसटीएन कैंसिल हो गया है, हम आपको आईटीसी नहीं देंगे। तो कलकत्ता हाई कोर्ट में जब ये मैटर गया तो उन्होंने बोला ऐसा नहीं है, परचेजर ने परचेस किया, प्रॉपर बिल है, उसने पेमेंट भी किया है। अब सप्लायर का जीएसटी कैंसिल हो गया है, उसकी वजह से जो परचेजर है वो सफर नहीं करेगा। ITC can not be denied merely on the ground of cancellation of GST of supplier. तो अगर सप्लायर का जीएसटी कैंसिल भी हो जाएगा तब भी परचेजर को आईटीसी मिलेगा। ये है कलकत्ता हाई कोर्ट का ऑर्डर। गुवाहाटी, गुवाहाटी हाई कोर्ट ने भी एक बहुत अच्छा ऑर्डर दिया। एसएससी के ऊपर बहुत हैवी पेनाल्टी लग गई थी, तो उस पेनाल्टी को देखते हुए जो गुवाहाटी हाई कोर्ट है उसने 48 इंस्टॉलमेंट्स, आप समझ रहे हो, मतलब करीब करीब 4 साल का टाइम दे दिया है उस वो भी जीएसटी का ड्यूज था उसको पे करने के लिए। तो अगर आपके ऊपर भी कोई बहुत ज़्यादा हैवी पेनाल्टी या कोई हैवी ड्यूज लग जाता है तो अब आप भी कह सकते हो डिपार्टमेंट से कि भाई गुवाहाटी हाई कोर्ट ने बोला था 48 इंस्टॉलमेंट, तो आप भी हमें इंस्टॉलमेंट में अलाउ करो पे करना, अगर पेनाल्टी की अमाउंट ज़्यादा है। ठीक है, अगला जो जजमेंट है वो है दिल्ली हाई कोर्ट का। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या बोला है, ठीक है आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन के लिए फिजिकल वेरिफिकेशन करते हो, अगर एसएससी ने कोई ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव रखा है तो जब भी आप फिजिकल वेरिफिकेशन करोगे तो ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव का होना जरूरी है। अगर उसके एब्सेंस में हुआ फिजिकल वेरिफिकेशन तो वो इनवैलिड हो जाएगा। तो अगर कोई एसएससी है, उसने कोई ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव बना रखा है, तो जब भी फिजिकल वेरिफिकेशन होगा जीएसटी रजिस्ट्रेशन का तो ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव का होना जरूरी है। नहीं हुआ तो वो फिजिकल वेरिफिकेशन इनवैलिड हो जाएगा, वैलिड नहीं होता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है। और जो अगला जजमेंट है वो है जम्मू एंड कश्मीर का। जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट ने बोला अगर कोई एरिया, कोई घर, कोई ऑफिस डिस्प्यूटेड है, मतलब पता ही नहीं है, उस, उसके ऊपर केस चल रहा है कि मिस्टर ए का है कि मिस्टर बी का है, तो ऐसी डिस्प्यूटेड जगह पर जीएसटी रजिस्ट्रेशन नहीं करवा सकते हैं। ऐसी जगह पर जीएसटी रजिस्ट्रेशन आपको मिलेगा ही नहीं जो जगह डिस्प्यूटेड है। तो ये है जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का ऑर्डर। तो ये थे अभी तक के हमारे ऑर्डर्स, इंपॉर्टेंट ऑर्डर जो हमें जानने इंपॉर्टेंट थे। कैसा लगा वीडियो, आ, कैसा लगा अलग-अलग ऑर्डर्स जो अभी हमने डिस्कस करे हैं? अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए, हम ऐसे ही और वीडियोस आपके लिए लाएंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे मज़ेदार वीडियोस के लिए CA Mitra24 को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।